दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एक Indian born British American novelist Salman Rushdie को डिस्कस करेंगे, जो कि फ़ेमस है अपनी नोवेल मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए। ये जब भी कोई वर्क लिखते थे तो चार चीज़ों को जोड़ना बहुत पसंद करते थे। पहला मैजिक, हिस्ट्री, फिक्शन और रियलिज्म। इनका पूरा नाम है अहमद सलमान रश्दी। 19 जून उन्नीस बॉम्बे में इनका जन्म हुआ। उस वक्त तक बॉम्बे बॉम्बे प्रेसिडेंसी था, क्योंकि ब्रिटिशर्स इंडिया से गए नहीं थे। इनके दो वर्क्स बहुत ज़्यादा फ़ेमस है, मिडनाइट चिल्ड्रन 1981 और the satanic versus 1988। Booker prize इनको मिला था मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए 1981 में, और इनके ज़्यादातर वर्क्स पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर का हिस्सा है। अब बात करें इनकी नोवेल मिडनाइट चिल्ड्रन की, उसके लिए इनको बुकर प्राइज मिला था, जो कि बहुत बड़ा अवार्ड होता है। और सैटेनिक वर्सेस इनकी फोर्थ नोवेल थी, जिस नोवेल की वजह से इनकी जान पर बनाई थी। इनको मौत की धमकियाँ मिलने लगी थी। इनकी फ़र्स्ट नोवेल थी ग्रीमस, एक फैंटेसी और साइंस फिक्शन नोवेल, जिसको ना तो पब्लिक ने सीरियसली लिया, ना लिटरेरी क्रिटिक्स ने। उसके छह साल बाद इनकी दूसरी नोवेल आती है मिडनाइट चिल्ड्रन, जिसके पब्लिश होने के बाद इनको कुछ पहचान मिली, बहुत पहचान मिली। 1981 में इनको बुकर प्राइज मिला इस नोवेल के लिए। ये एक ऐसे बच्चे की कहानी है जो 1947 में इंडिया की आज़ादी के वक्त पैदा होता है, आधी रात में, जिसको पैदा होने के साथ ही कुछ ऐसी स्पेशल पावर्स प्राप्त होती है कि वो उसी डेट को उसी रात में उसी वक्त पैदा हुए बच्चों के साथ में मेंटली कनेक्शन बना सकता है। और वो बच्चे का कैरेक्टर जिसका नाम है सलीम, काफ़ी हद तक सिमिलर है हमारे ऑथर सलमान रश्दी से। लेकिन सलमान रश्दी इसको साफ इनकार करते हैं कि कोई भी ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट नहीं है इस नोवेल में। मिडनाइट चिल्ड्रन के बाद इन्होंने लिखी एक नोवेल शेम 1983 में, पाकिस्तान में उस वक्त जो पॉलिटिकल उथल पुथल हो रही थी उसको लेकर। और इस नोवेल में जो कैरेक्टर्स हैं वो बेस्ड हैं जुल्फिकर अली भुट्टो और मोहम्मद ज़िया उल हक पर। इस बुक को फ्रांस में बेस्ट फॉरेन बुक का अवार्ड मिला और काफी हद तक ये करीब पहुँच चुकी थी बुकर प्राइज के। फिर 1987 में इन्होंने लिखा द जैगवार स्माइल को। ये नोवेल थी सेंट्रल अमेरिका में एक देश है निकारागुआ, उसके बारे में ये बुक लिखी हुई है। ये एक नॉन फिक्शनल बुक है। फिर 1988 में इनकी एक बुक आती है जो कि बहुत ही मोस्ट कंट्रोवर्शियल वर्क था इनका, सैटेनिक वर्सेस। इसके अलावा बहुत सारी शॉर्ट स्टोरीज भी इन्होंने लिखी है, जैसे East West 1994, the Moor's Last Eye, the Ground Beneath Her Feet. इनके वर्क्स को पाँच बार, लगभग पाँच बार बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया। 1981 में मिडनाइट चिल्ड्रन को, 1983 में शेम को, 1988 में सैटेनिक वर्सेस को, 1995 में मूर लास्ट आई को, और 2019 में ये वर्क था जिसको मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा, सॉरी। और 2005 में इनकी नोवेल शालीमार द क्लाउन को एक प्रेस्टिजियस अवार्ड मिला जिसका नाम है हच क्रॉसवर्ड बुक अवार्ड। 1993 में इनको मिलता है Austrian state prize of European literature. 2008 में इनको मिला था James Joyce award university college Dublin से। और 2019 में स्विस फ्री थिंकर अवार्ड। और 2004 से 2006 तक ये पैन अमेरिकन सेंटर में प्रेसिडेंट थे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए कुछ हेल्पफुल साबित होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।